एक बेटी अपनी लेखनी का लोहा मनवा रही है। चिडावा की बेटी सुजाता शर्मा ने अभी तक अपनी माँ और बहन पर कविताएं लिखी हैं, जिनका प्रकाशन समाचार पत्रों में हुआ है। सुजाता ने एक नई कविता लिखी है, इसमें चाय सिर्फ चाय नहीं होती, जिसका शीर्षक है। आपको बताते हैं क्या लिखा है सुजाता ने चाय पर। चाय चाय सिर्फ चाय नहीं होती। जब कोई पूछता है चाय पियेंगे तो नहीं पूछते तुमसे दूध चीनी चाय पत्ती को उबालकर बनी हुई एक कप चाय के लिए क्या आप बांटना चाहेंगे? कुछ खट्टी मीठी यादें, कुछ कड़वी चाय पत्ती बातें। वो पूछता है आपसे क्या आप बांटना चाहेंगे अपने कुछ अनुभव, कुछ पुरानी यादें, कुछ आशाएं, कुछ नई उम्मीदें। तो सिर्फ चाय का एक कप नहीं, वो इसकी ज़िंदगी का एक खूबसूरत पल है। कुछ आशाएं, कुछ नई उम्मीदें, तो सिर्फ चाय का एक कप नहीं, वो इसकी ज़िंदगी का एक खूबसूरत पल है जो अनकही कुछ बातें करना चाहता है। तुमसे तमाम किस्से जो किसी को सुना नहीं पाए सुनना चाहता है। तुम्हारे चेहरे की एक छोटी सी हंसी उसका दिन बना देती है, तुम्हारे चेहरे की परेशानी इसको पूरा हिला देती है। वो इस गर्म चाय की प्याली के साथ, उठते हुए धुएं के साथ अपनी सारी फिक्र उड़ा देना चाहती है। बस पूछे जब कोई अगली बार तुमसे चाय पिएंगे तो हाँ कहकर गले लगा लेना, चीनी सी मीठी यादें और चाय पत्ती सी कड़वी बातें।